स्वागत है दोस्तों आपके Exam Guru चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे जो गुरुद्वारे होते हैं उसमें लंगर की जो व्यवस्था होती है उसकी शुरुआत कब की गई थी और किन के द्वारा की गई थी। तो सिख धर्म में जो सामुदायिक रसोई होती है, ठीक है, जिसमें सभी लोग जो है मिलकर खाना खाते हैं, उसको लंगर बोला जाता है। और इसकी शुरुआत सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव जी के द्वारा की गई थी। इन्होंने ही जो है लंगर की व्यवस्था स्टार्ट की थी सिख धर्म में। ये जब बच्चे थे गुरु नानक जी, तो एक कहानी है वो बताती है कि इनके पिता ने इनको जो है बाजार जाने और थोड़े से लाभ कमाने के लिए कुछ पैसे दिए थे। पर गुरु जी ने क्या किया, गुरु नानक जी ने बाजार जाने की बजाय नदी पर गए और वहां पर जो भूखे यात्री थे उनके एक समूह को पैसे दे दिए। उनके पिता को जब ये पता चला तो वो क्रोधित हुए। उन्होंने नानक जी से पूछा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, तो गुरु नानक जी ने उत्तर दिया कि उन्होंने दूसरों की सेवा करके सर्वोत्तम लाभ कमाया है। ठीक है, तो ये जो कहानी है ये बताती है कि गुरु नानक देव जी ये मानते थे कि दूसरों को जो है अगर हम खाना खिलाएंगे या उनकी सेवा करेंगे तो वही जो है हमारे लिए सबसे ऊंचा लाभ माना जाएगा। तो तब से जो है ये लंगर की व्यवस्था शुरू हुई थी। लेकिन अभी तक जो है ये इन्होंने सिर्फ जो है इसको प्रेरित किया था सिख धर्म के लोगों को कि वो लंगर की परंपरा शुरू करें। लेकिन इनके बाद जो सेकंड गुरु आते हैं गुरु अंगद जी, उन्होंने जो है इसको फिर कंपलसरी कर दिया कि लंगर की व्यवस्था हर गुरुद्वारे में होगी। यह एक निःशुल्क रसोई होती है जिसमें कोई पैसा नहीं लिया जाता। साथ ही इसमें कोई जाति नहीं देखी जाती, ना कोई धर्म, ना कोई सामाजिक स्थिति यहाँ पर देखी जाती है। अमीर गरीब हर धर्म के हर जाति के लोग यहाँ पर जो है आ सकते हैं। समानता और भाईचारे का ये एक प्रतीक है। ठीक है, जब सब आएंगे तो ये एक समानता को दर्शाता है और एक दूसरे के प्रति जो प्यार है, स्नेह है, उसको भी जो है ये दिखाता है। लंगर आज जो है सिख धर्म का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हर गुरुद्वारे में आपको जो है लंगर की व्यवस्था मिल जाएगी। यह जो भोजन होता है दोस्तों वो स्वयं सेवकों के द्वारा तैयार और परोसा जाता है। इसमें जो है किसी को पैसा देकर या इस तरह से नहीं रखा जाता। ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ जो लोग अपनी आप सेवा भाव से ये करना चाहते हैं वो लोग यहाँ पर आते हैं। ये जो लंगर होता है ये शाकाहारी होता है। ठीक है, और ये समानता और भाईचारे का संदेश देता है गुरु नानक जी का। सिखों के अपने विश्वास पालन करने और दूसरी सेवा करने का एक तरीका ये सिखाता है। लंगर के कुछ सिद्धांत होते हैं। एक तो होता है जैसे इसमें समानता होगी, कोई भी जो है यहाँ पर आ सकता है, सबका स्वागत किया जाएगा। दूसरा इसमें जो है स्वेच्छता होती है, मतलब ये जो है पैसे देकर या किसी को बिना उसकी इच्छा के नहीं रखा जाता। यहाँ पर जो लोग अपनी आप सेवा भाव से यहाँ आना चाहते हैं, भोजन बनाना चाहते हैं, ठीक है, परोसना चाहते हैं, तो वो यहाँ पर आ सकते हैं।
तीसरा इसमें जो है शाकाहारवाद होता है, जो भोजन होगा वो शाकाहारी और सिंपल होगा, ठीक है। तो भोजन में सादगी मिलेगी। लंगर का जो भोजन होता है वो बिल्कुल सिंपल होता है, चावल, दाल, रोटी, सब्जियां इसमें शामिल होती हैं। पांचवा इसमें सेवा, लंगर सिखों के लिए अपनी आस्था का पालन करने और दूसरों की सेवा करने का एक तरीका होता है। तो यही था दोस्तों लंगर के बारे में कि लंगर की व्यवस्था जो है किस तरह से स्टार्ट हुई थी और क्या-क्या चीज़ें इसमें होती हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.